हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं को कैड कर लिया जिससे पैंथर भाग नहीं सका हाला कि पैंथर घायल अवस्था में होने के कारण किसी पर जपट्टा नहीं मार सका वन विभाग के करमचारी ने दो पैंथर के बीच टककर होने से ये घायल होने की अवस्था में लग रहा है जिसे वे भाग नहीं पाया उन् जैपुर जन्तु आलय में ले जाया गया जहां पश्यू चिकित्सा द्वारा इसका स्वास्थ परीक्षन करवाया जाएगा। सूचना पर मौके पर सेक्ड़ ग्रामीनों की भीर लग गई उसके बाद वन विभा के करमचारियों ने राहत की सांस ली। सूचना मिली ओपिस में तो हम ओपिस से है जो रेश्क्यू को लेकर के यहां मौके पे पहुच गया तुरंट और मौके पे आने के बाद में पेंतर को देखा गया हमारे दुआरा तो अंदर एक कोटरी बढ़ी हुई उसकी 25 के अंदर ही है जो पत्र चिलाने की उसके अंदर हुआ जिसके आधे में दो उपर चदर चदर में उपर से खूला था और इक घेट उसके खूला हुआ था हमने जा करक bisher घूक मौक दीजा तो इसके अंदर के अंदर बैटा वहा था तो हम इसको आत्र पर निकलने की पोछार वहार आया तो हमने बाहर आए झैव मैं जाली प कर दिया और फिर बातमें देखा थैसके साथ में पिंज़िने मिलिया आगे क्या घिकरी दौरा उसका है जो इलाज कराएंगे और यहां से है जैसा भी निर्देश मिलेगा तो फिर अधिकारी को अउगत कराएंगे अधिकारी द्वारा जो भी निर्देश मिलेगा तो इसको उजेपूर जन्तुवाले में है पसुछ जिके सक अधिकारी द्वारा है जो वहापे इलाज है परतिकराई लबस्ता में होने से क्या लगता है किसी वक्तर पर लड़ाई दो पेंथर की आपस में लड़ाई हो सकती है बाकी है जो इसको किसी का मारने जैसा हमें परतुत नहीं हो रहा है कि किसी द्वरा राजस मन्जिले से जागुप टीवी के रेपोर्ट